Hello dosto, मैं हूं रोहित और आप देख रहे हैं चैनल the TechWiz GUY. तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ जो कि हर गाड़ी चलाने वाले को आनी ही चाहिए, और वो होते हैं हमारे wiper controls. तो आप देख सकते हैं ये होता है हमारे wiper controls. ये नॉब ऑलमोस्ट ऐसी ही रहती है हर कार में, थोड़ा बहुत चेंज हो सकता है लेकिन ये ऐसी ही रहती है। मतलब आपको यहाँ पे रियर के लिए दिया होता है अगर रियर wiper है आपकी कार में, और यहाँ पे ये फ्रंट वाइपर्स के लिए काम करता है। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं और आप तो, आपने अभी तक SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ SUBSCRIBE बटन ज़रूर दबाइएगा और हमें ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए जैसे आप लोग कर रहे हैं, और हम आपके लिए ऐसे ही नया कंटेंट लाते रहेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहली चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये जो wiper controls हैं ये कंट्रोल करते हैं हमारे वाइपर्स को। आप देख सकते हैं ये वाइपर्स आपको दिख रहे होंगे, ये हैं हमारे वाइपर्स जो आगे लगे रहते हैं। और ये वाइपर्स कभी-कभी इनकी जो रबड़ होती है वो भी घिस जाती है, तो वो मतलब जो इसके आगे रबड़ वाला वो लगा रहता है वो भी हट जाता है, तो फिर हमको ये चेंज करना पड़ता है इसके आगे जो रबड़ होती है। मैं आपको वो कार के बाहर जाके भी दिखाऊंगा। और साथ ही में पीछे भी wiper होता है, मैं आपको रियर wiper भी दिखाता हूँ। रियर wiper जैसे कि आप देख सकते हैं वो लगा पीछे, तो आप रियर wiper भी देख सकते हैं। तो जैसा कि आप जानते हैं कि वाइपर्स का काम होता है ये विंड अपनी विंडशील्ड पे से और पीछे से जो कार में हमारे वो लग गया है, पानी आ गया है, बारिश हो रही है, शीशा गंदा है, पानी है कुछ, तो उसको साफ़ करने के लिए, तो उसके लिए हम ये यूज़ करते हैं। लेकिन जैसा कि मैंने नोटिस किया है काफ़ी सारे लोगों को इसमें दिक्कत होती है। जैसे मान लीजिए हम गाड़ी चला रहे हैं तो उस समय हम इसको यूज़ नहीं कर पाते। मतलब मान लीजिए आपने स्टीयरिंग पकड़ा हुआ है, ऐसे आप चला रहे हैं सीधी कार, तो ये एक तो थोड़ा नीचे पड़ता है और काफ़ी लोग को आइडिया भी नहीं होता कि कार चलाते हुए इसको हैंडल कैसे करना है, तो उसमें काफ़ी दिक्कतें आती हैं क्योंकि लोग हड़बड़ा भी जाते हैं। जैसे मान लीजिए गाड़ी चला रहे हैं आप, नए नए ड्राइवर हैं, नई नई आपने गाड़ी सीखी है, तो आपको समझ में नहीं आएगा कि आप कैसे मतलब इसको हैंडल कर सकते हैं और चलते हुए मतलब आप कार में इसको कैसे कंट्रोल कर सकते हैं। तो कंट्रोल करने के लिए सिंपल है, आपको जैसे भी आपकी कार है, जो भी आपकी कार है, जैसे ये तो वैगनार है 2019 मॉडल ZXi, तो इसमें फ्रंट रियर वाइपर्स दोनों दिए हैं और इसके जो काफ़ी कंट्रोल्स हैं। और अगर आपकी कोई और भी कार है किसी भी कंपनी की, तो आपके कंट्रोल्स ऑलमोस्ट सिमिलर ही होंगे। जैसे कि यहाँ पे रियर के लिए दिया है, रियर के लिए आपको ये नॉब दिया है, इसको आप ऐसे करेंगे तो रियर wiper ऑन हो जाएगा। देखिए मैं आपको इसमें दिखाता हूँ, ये देखिए हमारा रियर wiper ऑन हो गया है इसको करने से। तो ये देखिए अब मैं इसको कर दूंगा, ये अगर मैं ऊपर करूंगा तो देखिए पानी भी आएगा साथ में। मैं आपको पीछे करते हुए दिखाता हूँ, जैसे कि आप देख सकते हैं ये देखिए पानी के साथ wiper चल रहा है। तो अगर आप इसको यहाँ पे ले जाएंगे ऊपर वाले पे तो पानी के साथ wiper चलेगा, और ऑन रखेंगे तो wiper ड्राई चलेगा। और ड्राई चलने का मतलब ये है कि मान लीजिए बारिश हो रही है तो आप सिर्फ इसको ऑन पे ले जाइए, सिर्फ ऑन पे अगर आप ले जाएंगे तो ये आपका wiper चलता रहेगा, मतलब ऐसे ही चलता रहेगा। मान लीजिए बारिश हो रही है, पानी गिर रहा है, तो ये कंटिन्यूस आपका चलता रहेगा, लेकिन यहाँ पे कोई पीछे वाले wiper का स्पीड कंट्रोल नहीं है, तो आप सिर्फ ऐसे कंट्रोल कंट्रोल कर सकते हैं। और अगर आप ऐसे जाते हैं, नीचे की साइड जाते हैं, तब भी ये हमारा wiper चलेगा, चाहे आप ऊपर कर दीजिए चाहे नीचे कर दीजिए, फंक्शन सेम है। नीचे आप करेंगे तब भी आपका wiper पानी के साथ चलेगा, ऊपर आप करेंगे यहाँ पे तब भी पानी के साथ wiper चलेगा। और अब आते हैं आगे वाले वाइपर्स पे, जो कि काफ़ी ज़रूरी होते हैं। तो आपका मेन ध्यान होना चाहिए कि आप आगे वाले वाइपर्स को कैसे कंट्रोल करते हैं, क्योंकि गाड़ी चलाते हुए आपका ध्यान सामने रहता है, सामने से ही आपको विंडशील्ड से ही सब कुछ दिखता है। अगर आपकी विंडशील्ड ही गंदी है तो आपको बहुत दिक्कतें होंगी। तो फिर उसके लिए आपको ये वाइपर्स बहुत अच्छे से आने चाहिए, मतलब कैसे कंट्रोल करते हैं। तो चलिए आते हैं इस पर। तो front wipers के लिए आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको दिया हुआ है, इसको आप पुल करेंगे ऐसे अपनी तरफ, ऊपर की तरफ, जैसे इसको ऐसे आप करके ऊपर उठाएंगे तो ये पुल करने पे पानी के साथ आपके वाइपर्स चलेंगे। तो मैं आपको दिखाता हूँ, देखिए मैं इसको ऊपर पुल करूँगा तो देखिए पानी के साथ वाइपर्स चलने लगे। पुल करने का मतलब ये जो आपकी नॉब है इसको आप ऊपर उठाएंगे, ऐसे ऐसे पुश करेंगे, मतलब एक बार सॉरी पुल करेंगे अपनी तरफ, तो ये देखिए इसकी तरफ आ जाता है ऐसे। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे पानी अभी बचा रह गया है। इससे आपको साफ पता चल जाएगा कि आपके wiper की कंडीशन, wiper के जो आगे रबड़ लगी है उसकी कंडीशन अच्छी नहीं है, अब वो थोड़ी मतलब घिस गई है या कुछ हो गया है। तो उसके लिए आप इसको चेंज करवा सकते हैं अगर आप चाहें तो, क्योंकि ये देखिए हल्का सा पानी अभी दिख रहा है, लेकिन इसका रीज़न ये भी है कि अभी गाड़ी रुकी हुई है, कार चलती रहेगी और आप wiper चलाएंगे तो ये पानी भी हट जाता है, मतलब विंड की वजह से, तो उसमें उतना दिक्कत नहीं होगी। तो अब मैं आता हूँ वापस इस पर, और आप ये देख सकते हैं मिस्ट दिया हुआ है आपको, ऑफ दिया हुआ है, I N T दिया हुआ है, लो दिया हुआ है, हाई दिया हुआ है। तो मिस्ट का मतलब होता है कि मतलब बहुत हल्की हल्की बारिश हो रही है या बूंदें पड़ रही हैं। तो जैसे अब ये ऑफ पोजीशन पे है ये लीवर, तो इस लीवर को आपको ऊपर करना है, ऊपर करना है या नीचे करना है। देखिए घुमाने वाले कंट्रोल्स तो यहाँ हो गए, ये अलग से बना हुआ है आपका ये, और ये होता है आपका नीचे या ऊपर नॉब को करना है। तो नॉब को अगर आप ऊपर करेंगे, मैं आपको दिखाता हूँ, देखिए इस नॉब को मैं ऊपर शिफ्ट करता हूँ, देखिए wiper चल गए। ये देखिए अभी ड्राई चल रहे हैं, देखिए थोड़ा और चलाने के बाद वो पानी भी हट गया है, तो वो दिक्कत होती है जैसे थोड़ी बहुत, लेकिन अभी देखिए ठीक है। और अब मैं बाकी बताता हूँ। आप ये देख सकते हैं अब यहाँ पे दो जैसे मिस्ट हमने ऊपर किया, अब ऑफ पे आ गए। अब हम आते हैं इंटरमिटेंट पे, तो हम एक नीचे पुश करेंगे, इसको नीचे की तरफ पुश करेंगे तो हम इंटरमिटेंट पोजीशन पे आ जाएंगे। तो देखिए इसकी देखिए आप स्पीड कितनी धीरे हो गई है, काफ़ी धीरे चल रहा है, ये देखिए। तो ये मैं वैसे आपको मतलब बोलूँगा कि आप इसको ड्राई रन ना ही करें wiper को, क्योंकि wiper सूखे शीशे पर रगड़ता है तो वो अच्छा नहीं होता है, उसकी जो रबड़ है और जल्दी घिस जाएगी। तो इसलिए वो मैं आपको सिर्फ दिखाने के लिए कर रहा हूँ, तो आप प्लीज़ ये ना ट्राई करें। जब तक आप मतलब ऐसे सीख रहे हैं, सीखने के लिए आपने थोड़ी देर किया तो ठीक है, वैसे ना करें। जब तक शीशा गीला ना हो, बारिश ना हो रही हो, तब तक आप इसको ऐसे यूज़ ना करें। लेकिन ये आपको बहुत अच्छे से आना चाहिए, तो आप गाड़ी चलाने से पहले प्लीज़ इसकी प्रैक्टिस ज़रूर करें। तो अब मैं आता हूँ लो पे। तो जो लो स्पीड है वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। लो के लिए आप देख सकते हैं मुझे दो बार नीचे शिफ्ट करना पड़ेगा, जैसे अभी ऑफ पे है तो इंटरमिटेंट फिर लो, तो लो पे जाने के लिए दो बार मैं इसको नीचे करता हूँ। ये आ गया है हमारा लो पे। ये आपका है मतलब जैसे नॉर्मल बारिश हो रही है, मतलब बहुत ज़्यादा तेज़ भी नहीं है, कंटिन्यूअस। तो देखिए इंटरमिटेंट का मैंने आपको बता दिया। अब मैं जाता हूँ सबसे नीचे हाई पे, तो मैं आपको इसकी हाई स्पीड भी दिखा देता हूँ। एक, दो, तीन, ये देखिए ये इसकी मैक्सिमम स्पीड है, ये है मैक्सिमम हाई पे। तो देखिए ये मैंने ऑफ कर दिया है, सॉरी ये आ गया हमारा I N T पे। अब मैं इसको कर दूंगा ऑफ। तो ये देखिए ये हो गया है ऑफ। तो ऑफ होने के बाद आप जैसे नॉर्मल हैं चला रहे हैं आप, और फिर जैसे गाड़ी चलाते चलाते आपको लग रहा है कि आपका शीशा गंदा हो गया है, तो उसके लिए आपको यही करना है। जैसे मान लीजिए जब चला रहे हैं ड्राइव करते करते ही आपको लग रहा है कि आपका शीशा गंदा है, तो बस आपको इसको एक बार ऐसे अपनी तरफ करना है। ये देखिए पानी आएगा, जो आपका लिक्विड होता है, वो जो wiper liquid होता है आपकी गाड़ी में पड़ा होता है, वो आपका सीधे आएगा और आपके wiper साफ़ हो जाएंगे। तो दोस्तों अब मैं आपको दिखाता हूँ कि ये लिक्विड आप कहाँ फिल कर सकते हैं। तो देखिए हम आपको ऐसे हुड ओपन करके दिखाएंगे, आप अपना हुड ओपन करिए, जो मैं आप, मैंने आपको दूसरी वीडियो में भी बताया है कि हुड कैसे ओपन होता है। तो ओपन करने के बाद आप देख सकते हैं ये आपको कंट्रोल दिया होता है, यहाँ लॉक टाइप का, इसको आपको पुश करना है तब ये आपका हुड ओपन हो जाता है। आप अपने हुड को फिक्स कर सकते हैं। फिर, फिर उसके बाद ये देखिए यहाँ पे आप फिल करते हैं wiper liquid, यहाँ पे ये विंडशील्ड बनी हुई है और ये आपका पानी की तरह बना हुआ है। तो आप ये देख सकते हैं यही वो जगह है जहाँ पे हमको अपना फ्लूइड भरना होता है और साथ में पानी मिक्स करके। अंदर देखिए आप, जैसे इसमें अभी ब्लू टाइप का पड़ा हुआ है जो मारुति सुजुकी की तरफ से आता है, आप ले सकते हैं सर्विस के दौरान। तो आप यहाँ पे फिल कर सकते हैं उसको आराम से, और वही आपका wiper fluid होता है। और आपको इसको टाइम टू टाइम चेक भी करना है कि फ्लूइड आपका ये ख़त्म ना हो जाए। तो फिलहाल अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। अगर आपके कोई और डाउट्स हो तो आप हमसे बिल्कुल पूछ सकते हैं Instagram पे, और नीचे कमेंट करके आप पूछ सकते हैं, हम उसका रिप्लाई जल्दी ही करेंगे। तो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। Thank you ये वीडियो देखने के लिए, और हमारे चैनल को SUBSCRIBE करना मत भूलिएगा।